समस्कार आज के पाठ में मैं आपको चार्ली चैपलीन के बारे में बता रही हूँ सभी का चित्रंकन की द्वारा मैंने व्याख्या की है पूरे पाठ की तो आप वीडियो को आंच तक जरूर देखिए चार्ली चैपलीन पाठ के लेखक है विश्नु खरे चार्ली चैपलीन ने अपने फिल्मों में मानविय भावनाओं का चित्रं किया है वे तथा उनके पात्र सोच समझ कर क्रिया नहीं करते हैं अपे तो उनके मन में जो भावनाओं आती हैं उसी के अनुसार वो व्यहवार करते जाते हैं चार्ली चैपलिन की फिल्मों को हर कोई पसंद करता था चाहे वे पागल खाने के मरेज हो, सिर्फिरे पागल हो या आइंस्टाइन जैसे महान वेग्यानिक हो सभी चार्ली चैपलिन को बेहत पसंद करते थे चार्ली चैपिन की फिल्म कला को लोगतांत्रिक इसलिए कहा गया क्योंकि उन्होंने किसी एक वर्ग जाती या समोह के लिए नहीं बलकि पूरे संसार के लिए फिल्में बनाई इसलिए उनकी फिल्में सभी देशों के सभी लोगों को अच्छी लगती थी प्राये फिल्मों में भी वर्ग का बोलबाला होता है अधिकाश फिल्मकार अलग वर्ग जाती के लिए फिल्म बनाते हैं कुछ फिल्में कला फिल्म होती हैं कुछ फिल्में धारमेक राजनितिक आदी भावनाँ पर आधारित होती हैं परंतो चाली चैपली ने ऐसे फिल्में बनाई जिनका आनंद विश्व का कोई भी प्राणी ले सकता है। चाहे वह किसी भी वर्ग का हो, किसी भी आयू का हो, जाती या वर्ण का हो। जो लोग समाज में समानता नहीं चाहते या अपने वर्ग वर्ण का एक अधिकार चाहते हैं, उन्होंने चाली चैपलीन की फिल्मों पर हमला बोला। बात करते हैं उनकी माता जी की, चाली चैपलीन की माता जी एक साधारण किस्म की अभी नेत्री थी, जो स्टेज पर कार्या करती थी, उनके पती ने उन्हें परित्याग कर रखा था, और वह गरीबी की मा सहते सहते पागल हो गई थी, चाली के पिता यहुदे वाश के थे, चाली का बच्पन घोर कस्टों में बीता, उनकी माता जी व्यवसाई से साधारण किस्म की मंचिय अभी नेत्री थी, जैसा कि मैंने आपको बताया, और उनकी यही हाला जो थे, उन्हें पागलपन की हद तक ले करके गए, कठिन परिस्तितियों में, चाली चैपलीन ने बड़े बड़े पुझी पतियों और सामंतों से घोर उपेक्षा सहन की, भेंकर गरीवी में जीना, मा के पागलपन को जेलना, पित्री विहिन जीवन जीना, और पुझी पतियों की दुदकार, यह सब उनके कड़वे जीवन के कड़वे अनुभव अंत तक बने रहे, चाली चैपलीन की नानी भारत से थी, जो भारत से यूरोप में गए थे और जिपसी कहलाए थे, चाली चैपलीन ने भी लगबग घुमंतों जैसा जीवन जिया, और फिल्मों में भी आवारा गर्द खाना वदोश का जीवन उन् दे सहरा सा जीवन जीना पड़ा, पिता का साया नहीं था, मा परी तेक्तिया थी, घर में गरीबी थी, यही सब कारण थे कि वो घुमंतों संसकारों के साथ अपना जीवन जीते थे, चाली चैपलीन पर कलाश अमिशन को ने इतना कुछ लिखा, इतना सिर्ख पाया, इतना स सोच विचार किया कि अब उन्हें कोई बात सूझती ही नहीं, यानि कि चाली चैपलीन पर हर कोण से बहुत कुछ लिखा गया, लेकक के अनुसार सिधान्त कला से जन्म लेते हैं, आशे यह है कि किसी उत्कृष्ट कला को देखकर समिक्षक नई कला सिधान्त करते हैं, पहल इतने रोचक, चुटीले और हाश्य उत्पन करते हैं कि करोडों लोग हाँ ससकर लोट पोट हो जाते हैं, समय और भुगोल से कटकर देखने का आशे इस पार्ट में यह है है कि उनकी इकलाकरतियां पूरे विश्व पर लागू होती हैं, चारली के कारनामों को देखकर कि तरश्यकों को यह लगता है कि वह चारली को किसी ना किसी रूप में जानते हैं, यानि कि उनकी हरकतें उनके आसपास की जिंदगी का चित्र दिखाती हैं। हश्य और करुणरस का मेल पाया जाता है। भारतिये संदरिये सास्त्र में प्राया दूसरों पर हसा जाता है, लेकिन चार्ली चैपलीन जो है खुद पर हसता है। भारतिये कलाओं में करुणा प्राय सदाचारी व्यक्तियों के प्रति व्यक्त की जाती है कभी-कभी तुष्टों के प्रति करुणा व्यक्त करने का भी विधान है भारत में विदूशक का काम होता है दर्शकों को हसाना यानि एक जो बीच में अलग से कलाकार होता है हसाने वाला उसका ये काम होता है कि वह लोगों को हसाए लेकिन यहाँ पर चारली चैपलिन स्वेम पर हसता है और पूरी फिल्म में स्वेम ही हसाने का कारे करता है चार्ली की फिल्मों के खलनायक दर्शकों के सामने विदेशी पात्र जैसे लगते थे उनमें पड़ा हुआ चार्ली हमें अपने जैसा या आसपास की साथियों जैसा लगने लग जाता था चारली अपनी मानवी क्रियाओं की द्वारा हमें आत्मी लगने लग जाता है यानि अपने जैसा सा लगने लग जाता है और वह जिन दुष्ट पात्रों के बीच में फंस जाता था अब ये हमें विदेशी प्रतीद होने लग जाते थे चारली के काना में इतने विवित थे कि वे किसी एक पात्र की कहानी के नहीं हो सकते उसके संदर बहुत अधिक व्यापक है और वे हमारे आसपास फैले जन जीवन की जहाकी को दिखाते हैं भारत में अगर होली के त्योहार की बात करें तो यह सब त्योहार से भिन है जिस पर हम हस सकते हैं या जान बुझ कर अपने आपको हसी का पात्र बना सकते हैं भारत में अपने पर हसने की परंपरा समाने तहर नहीं पाय जाती है चैपलिन प्राय माहमहीम लोगों पर शाशोकों पर और शक्तिशाली लोगों पर भी हंसता है वह ऐसे लोगों को या तो अत्यंत कठोर रूप में दिखलाता है या अत्यंत कोमल रूप में दिखलाता है चैपलिन स्वेम को सबसे हास्यास पर तब बनाता है जब वह स्वेम को सबसे अधिक शक्तिशाली दिखाता है और ऐसे छण में हसी करके वह दिखाना चाहता है कि शक्ति और जो जितने भी ताकत है वो सब एक दिखावा है और कुछ भी नहीं है चैपलिन गरिमा का गुबारफ लाकर उसे एक आएक फुस्क कर देता है ताकि आडंबरों की पोल खुल सके यानि कि गरिमा या शानो शोकत की व्यार्थता का वैया अपने चित्रण में बोध करवाता है और अपने आप पर हसने की परंपरा जो है वो किसी की संस्कृती नहीं है देश की बलकि यह चारली चैपलीन ने एक नई कला चलाई थी जिसमें वैस्वयम पर हसता है चारली के टिली होने का क्या आसे है एक पेरिग्राफ में ये शब्द आया है चारली के कारणामों के प्रतिरूट जिस प्रकार चारली के कारणामे और रोमांस अंतमे पंचर हो जाते हैं उसी प्रकार आमनुश्यों के रोमांस भी फुस गुबारे जैसे सिध होते हैं चारली के चरित्र के साथ प्राया गटनाई होती रहती हैं जो उचाई तक पहुँचकर एक आएक ऐसफल हो जाते हैं महांता हासिल करके लाद खा जाते हैं कभी कभी कुछ ना होते हुई यूँ भी जीत जाते हैं यानि बिल्कुल परिवर्तन भी आ जाता है चारली अपने चरित्रों के माध्यम से यह कहना चाहता है कि बड़पन महांता शाशन अधिकार आदी सब दिखावा हैं छलावा है सूपरमेन विशिष्ट शक्तिशाली मनुश्यों को कहते हैं केवल मनुश्य केवल कल्पना कथाओं में पाया जाता है सूपरमेन कभी हारता नहीं है चारली केवल समान्य मनुश्य है वह कितनी भी सफलता पाले उसके भीतर दुर बलताएं हमेशा रहेंगी समान्य होना उसकी नियती है